राष्ट्रीय राजमार्ग प्राधिकरण दिल्ली की ओर से पारडी फ्लाईओवर गिरने की जांच के लिए एक्सपर्ट कमेटी का गठन किया गया। उन्नीस अक्टूबर की रात को पारडी फ्लाईओवर का एक सेगमेंट गिर गया था, जिसे प्राधिकरण ने गंभीरता से लिया है। बयान जारी कर बताया गया है कि इसके लिए उच्च स्तरीय तकनीकी टीम का गठन कर दिया गया है, जो जांच करेगी। राष्ट्रीय राजमार्ग प्राधिकरण ने अपने बयान में कहा गया है कि Gannon Dunkerley and company limited और S M S infrastructure private limited संयुक्त रूप से इस प्रोजेक्ट को बना रही है। एच बी टाउन से कलमना की ओर जाने वाले फ्लाईओवर के पिलर सात से सेगमेंट गिर गया है। प्रारंभिक जांच में यह पता नहीं चल पाया है कि यह घटना कैसे हुई है, लेकिन यह माना जा रहा है कि बेयरिंग कोलैप्स होने के कारण यह घटना हो सकती है। कमेटी की जांच के बाद ही इसका खुलासा हो पाएगा। एन एच ए आई का कहना है कि अन्य पिलरों पर इसका कोई विपरीत असर नहीं पड़ा है। पिलर सात और आठ को जनवरी दो हज़ार अठारह में लगाया गया था, तब से अब तक जांच की गई। लासा मुंबई ने कई बार इसकी जांच की थी। बेयरिंग का निर्माण metal engineering and treatment company private limited की ओर से किया गया है। वर्तमान में निर्माण कार्य को रोक दिया गया है। जांच होने के बाद ही दोबारा कार्य शुरू किया जाएगा। इस बीच कितने का नुकसान हुआ है या इस घटना के बाद प्रोजेक्ट में और कितना विलंब होगा, इसका अंदाज भी नहीं लगाया जा सका है। उल्लेखनीय है कि पारडी फ्लाईओवर सहित संपूर्ण काम में हुई लेट लतीफ़ी से लोग कई वर्षों से हलाकान हैं। अब सबको यह काफ़ी आश्चर्य हो रहा है कि एक लोकल कंपनी को प्रोजेक्ट का काम सौंपा गया था, उसके बाद भी इतना विलंब होना दुर्भाग्य की ही बात है। लेट तो लेट, अब सेगमेंट गिरने के बाद स्थानीय कंपनियों की कार्यप्रणाली पर भी लोग उंगली उठाने लगे हैं। उनका कहना है कि एस एम एस जैसी कंपनी काफ़ी प्रतिष्ठित कंपनी है, इसके बाद स्थानीय प्रोजेक्ट में इस प्रकार की लापरवाही मुश्किल है। कोलकाता की कंपनी के साथ संयुक्त रूप से कार्य किया जा रहा है।